हेलो स्टूडेंट्स, तो राइट नाउ मैं डिस्कस करने वाला हूँ centre of mass of the rod with variable linear mass density lambda is equal to lambda naught x to the power n, right. जैसे सपोज दैट कि आप ये एक रॉड ले लो, ठीक है ना, ये रॉड ए बी हो गया और इसका लेंथ जो हो गया आपका एल हो गया, ठीक है। और इसका जो लैम्डा दिया हुआ है lambda is equal to lambda naught x to the power n. और निकालना क्या हम लोग का, इसका Centre of Mass निकालना है किसके रेस्पेक्ट में, with respect to A, right. तो अब ये ऐसा करो आप, ये एक एक रेस्पेक्ट में निकालना है तो आप पूरी रॉड का पहले नहीं निकालेंगे, मतलब ये पहले क्या बोलते हैं, इसका Centre of Mass निकालना है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि एक छोटा सा पहले पार्टिकल लेंगे, मतलब इसमें वो X C M is equal to X D M और डी एम, ये वाला यूज करने वाले हैं, ठीक है ना। ये आपका डी एम, डी एम क्या है, एलिमेंट्री पार्टिकल है। तो एलिमेंट्री पार्टिकल आपका जैसे ये हो गया एक्स और ये हो गया डी एक्स, तो ये डी एम, राइट। तो डी एम का वैल्यू कितना हो जाएगा, लैम्डा डी एक्स, और D M is equal to lambda कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है लैम्डा नॉट एक्स का power n, lambda naught x का पावर एन और डी एक्स, ठीक है। तो ये डी एम मिल गया, ठीक है ना। अब X C M, X C M is equal to X D M and ये हो गया आपका डी एम हो गया, राइट। ये <clears throat> सॉरी आपका इसमें एक्स सी एम, तो एक्स सी एम जो होगा, एक्स सी एम होगा वो X D M and D M, right. तो इसमें एक्स कोऑर्डिनेट हो गया ये वाला और डी एम की value lambda naught X N D X and D M lambda naught X N D X, तो ये लैम्डा नॉट कैंसिल हो रहा है, राइट। तो इसमें अभी हम लोग X C M, X C M कितना हो जाएगा, X C M is equal to ये X N plus one, right, X N plus one D X limit zero to L and ये वाला जो होगा X N D X, right, X N D X ये होगा जीरो टू एल, ठीक है ना, जीरो टू एल। तो ये सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या होगा, X N plus two N plus two and X N plus one N plus one और लिमिट इसमें जीरो टू एल, इसका limit zero to L, right. तो फिर हम लोग इसका लिमिट वैल्यू पुट करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा, एक्स के बदले एल, तो L N plus two divided by N plus two into ये एन प्लस वन ऊपर चला जाएगा और एल एन प्लस वन। तो फिर फाइनली हमारा जो है ये कितना हो जाएगा, L N plus one divided by N plus two, ठीक है। तो ये हमारा हो गया X coordinate of centre of mass, ये हो गया हमारा X coordinate of centre of mass, right, ठीक है ना। अब हम लोग इसको एन का अलग-अलग वैल्यू रख करके भी हम लोग सोच सकते हैं। ये तो मैंने एक जनरलाइज थ्योरी डेवलप कर दिया, ठीक है ना। तो ये रिजल्ट से थोड़ा सा हम लोग एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका ये जो रॉड है, ये रॉड है ना जी, तो इसमें आपको कितना रहा है, एक्सियम कितना रहा है, ये L N plus one, N plus one, N plus two, ठीक है। तो अब उसमें वैल्यू हम लोग पुट करके सब, ये लैम्डा मैंने कितना लिया था, lambda is equal to lambda naught x to the power n, तो N zero, N one, N two, N three, N four, N five, ऐसे हम सोचते हैं कि हो क्या रहा है, ठीक है ना। तो अगर हम एन तो ये लैम्डा, लैम्डा नॉट, तो ये तो कांस्टेंट हो गया, ये क्या बोलेंगे इसको, यूनिफॉर्म linear density, राइट। क्या बोलेंगे इसको, uniform, right, uniform linear density. और आप देख लो इसमें ये कितना हो जाएगा, lambda is equal to lambda naught x, तो lambda directly proportional to lambda is equal to lambda naught, तो lambda directly proportional to x square, ठीक है ना। मतलब ये जैसा इसमें आप देखिए रॉड है ना, तो यहाँ पर अगर हम लैम्डा क्या होगा, जीरो होगा, मिड पॉइंट पर लैम्डा क्या होगा, एल बाई टू होगा, यहाँ पर लैम्डा क्या होगा आ, आपका <clears throat> मतलब ये lambda naught L by two, right, और लैम्डा नॉट एल, ऐसा करके है ना। और इसके हिसाब से अगर मैं रिजल्ट देखूं तो इसमें अगर मैं एन इज इक्वल टू ये वाला n is equal to one में n is equal to one, तो इसमें हमारा lambda directly proportional to x आ रहा है ना, मतलब कुछ इस तरीके का ये लैम्डा हुआ, ये एक्स हो गया, तो इस तरीके से अगर देखा जाए। और अगर मैं लैम्डा का देखूं तो लैम्डा तो हमेशा हम पॉजिटिव ही लेंगे, ठीक है ना, केवल बस मैं ऐसा दिखा रहा हूँ कि ये है और एक्स का जो ये जीरो और ये एल, तो कुछ ये आपको एक तरह से ये ट्रायंगुलर सीट जैसा आ, मिल रहा है, ठीक है ना। और उस केस में एन का वैल्यू हमें कितना लेना है, एन का वैल्यू लेना है वन, तो एन का वैल्यू वन लेंगे अगर तो एक्स सी एम, तो X C M is equal to L two by three, तो ये हो गया two L by three, right, two L by three हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि ये Centre of Mass, ये तो पूरा डिस्टेंस एल है, तो ये Centre of Mass हुआ और इससे ये आपका टू एल बाई थ्री आ गया, ठीक है ना। ट्रायंगुलर सीट का भी यहाँ से हमारा निकल रहा है। फिर ये N is equal to to देख लो आप, तो एन is equal to to में आपका क्या होगा, lambda is equal to lambda naught x का पावर एन, तो lambda is equal to lambda naught x square, lambda directly proportional to x square, ठीक है।
और अगर Centre of mass देखें एक्स सी एम, तो एल टू प्लस एन का वैल्यू कितना लेना है, एन का वैल्यू इसमें लेना हम लोग को टू, तो two plus one and two plus two, तो कितना हो जाएगा three L by four, three L by four. थोड़ा इसका देखते हैं, ये जैसे कि आपका इसका ज्योमेट्री क्या हो रहा है, तो इसमें लैम्डा जो आ रहा है आपको directly proportional to x square, तो इसका मतलब कि ये लैम्डा हुआ, ये एक्स हो गया, तो कुछ इस तरीके से, ठीक है ना, लैम्डा इस तरीके से, राइट। तो कुछ इस तरह का, मतलब मुझे ये लग रहा है कि सॉलिड कोन जैसा आ गया, थ्री एल बाई फोर, ये अपना एल है, ये Centre of mass, तो थ्री एल बाई फोर। तो ये हमें उसको एनालाइज करने में भी, जैसे सॉलिड कोन का भी Centre of mass जैसे ये, ये इस तरीके से है, तो अगर ये हमारा हाइट एच है तो यहाँ पर Centre of mass जो होगा वो थ्री एच बाई फोर, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया आपका वो Centre of mass, अ, हम लोग डिस्कस कर दिए रॉड का, जिसमें लैम्डा वेरी करता है, उसका मतलब डिफरेंट डिफरेंट एन का वेरिएशन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है ना। और भी है अपना क्या बोलते हैं, रिंग है, जैसे रॉड का हो गया, रिंग वगैरह का, सेमी रिंग, आर्क वगैरह, ये सब का आपको देखना होगा, ठीक है। तो उसमें जैसे रिंग का आप निकाल सकते हो, ऐसे तो आपको पता है कि ये जीरो जीरो पर होता है जैसे, ठीक है, जैसे आपका ये रिंग है, ठीक है ना, ये एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस, ये जीरो कॉमा जीरो होता है। लेकिन थोड़ा इसका मेथोडोलॉजी सीखते हैं, जैसे ऑलरेडी अपन को पता है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, मतलब इसका Centre of mass, तो एक्स सी एम वही एक्स डी एम और D M Y C M, Y C M तो वाई डी एम, ठीक है, और डी एम, यही ना। डी एम क्या हो गया, एलिमेंट्री पार्टिकल हो गया, एलिमेंट्री पार्टिकल हो गया। तो आप देखो इसमें जैसे कि ये आप ले लो थीटा, ये ले लो आप डी थीटा, तो ये आर डी थीटा हो जाएगा। चलो इसका लैम्डा तो कांस्टेंट ही होगा ना, यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म रिंग है, ठीक है, यूनिफॉर्म रिंग है। तो हमें निकालना क्या, एक्स सी एम निकालना है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये आर साइन थीटा होगा, और ये कितना हो जाएगा बोलो आप लोग, आर कॉस थीटा हो जाएगा। और ये हमारा डी एम जो होगा, डी एम होगा लैम्डा आर डी थीटा। तो बोलो एक्स सी एम, एक्स सी एम कितना हो गया, एक्स डी एम और थीटा का लिमिट जीरो टू और टू पाई, ठीक है ना, और ये D M zero to two pi, right. तो zero to two pi x का वैल्यू, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये आर कॉस थीटा, ये जो हमारा एलिमेंट्री पार्टिकल का कोऑर्डिनेट ले लेंगे, ठीक है। तो आर कॉस थीटा और D M lambda R D theta और ये lambda R D theta and zero to two pi, ठीक है, जीरो टू टू पाई। तो इसमें तो ये आर और ये लैम्डा आ गया, ठीक है ना, आर और लैम्डा चला गया, ये भी चला गया। तो ये cos theta d theta, cos theta d theta का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है ना, कॉस थीटा डी थीटा। तो ये साइन थीटा इसका इंटीग्रेशन हो गया और ये आर हो गया and zero to two pi, and ये डी थीटा का थीटा हो गया जीरो टू टू पाई, तो ये तो जीरो हो जाएगा। तो फाइनली क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। इन the same manner आपका वाई सी एम, तो वाई सी एम में आपका क्या होगा, ये Y D M zero to two pi and ये D M zero to two pi, ठीक है। तो उसमें कितना हो जाएगा, अब ये इसको मैं क्लीन करता हूँ ज़रा, ठीक है। तो इसमें Y C M, Y C M is equal to, तो ये हमारा वाई हुआ, तो R sine theta and D M lambda R D theta zero to two pi and lambda R D theta zero to two pi. तो लैम्डा आर ये आपका गया, साइन थीटा डी थीटा, तो ये तो लैम्डा आर एक बाहर और sine theta d theta minus cos theta and zero to two pi and d theta का integration theta zero to two pi, ठीक है। तो कॉस थीटा, इसको लिमिट को चेंज भी मैं कर सकता हूँ, आर माइनस को प्लस कर दिया तो टू पाई टू जीरो, ठीक है। तो ये तो आपका क्या हो, कॉस टू पाई कितना होता है, ये वन होता है, ये भी वन होता है, तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो। तो फाइनली क्या हो जाएगा, ये भी हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या बोलते हैं फुल रिंग का। ऐसे आप हाफ रिंग का भी आ, सोच सकते हैं, आर्क का भी सोच सकते हैं, ठीक है ना। तो, तो हाफ रिंग के पहले मैं थोड़ा एक आर्क का बात कर लेता हूँ, फिर उसके बाद हाफ रिंग का करता हूँ, ठीक है ना। तो जैसे <clears throat> कोई आर्क का करते हैं, जैसे ये मान लीजिए कि आपका कोई आर्क है ऐसा, है ना, इसको चलो रेफरेंस लाइन लेता है, ये थीटा नॉट ले लेता हूँ मैं, ठीक है ना। ये हमारा आर्क है, ठीक है, this is the arc. और ये तो मैंने यहाँ ओ के रेस्पेक्ट में रेडियस are है, इसका हमें निकालना है Centre of mass. क्या निकालना है, Centre of mass. ऐसे मैं एक आपको प्रैक्टिकल एनालॉजी बता रहा हूँ। Centre of mass जो होता है ना, वो सिमेट्रिकल एक्सिस पर ही लाई करता है। जैसे मान लीजिए कि ये आपका हाफ रिंग है, तो ये जो एक्सिस दिख रहा है, ये जो आपका एक्सिस है ना, ये पूरा सिस्टम को दो पार्ट में बांट रहा है, तो Centre of mass इसी पर कहीं पर होगा, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए कि ये आर्क है इस तरह से, और ये हमारा इसके रेस्पेक्ट में, तो ये हमारा एक्सिस क्या है, दोनों ऑब्जेक्ट को symmetric, symmetric axis of symmetry बोल सकते हैं इसको। तो इसी पर कहीं पर Centre of mass लाई करेगा। और फिर अब ये हमको बस एक डिसीजन लेना है कि ये इसका हाइट कितना होगा with respect to this, right. तो ये भी एक प्रैक्टिकल एनालॉजी, ठीक है ना।
तो आप देखते हैं इसमें कैसे करते हैं इसका। तो आप देखो वही कंसेप्ट है। आ, मान लो कि आप कोई ऐसा ले लो, आप ये अल्फ़ा ले लो, ये ले लो, आप डी अल्फ़ा ले लो, ये लैम्डा ले लो, इसका linear mass density, तो ये अपन कितना हो जाएगा, आर डी अल्फ़ा हो जाएगा, और ये अपना आर साइन अल्फ़ा होगा, और ये कितना होगा बोलो आप लोग, आर कॉस अल्फ़ा हो जाएगा, ठीक है ना। और वही कॉन्सेप्ट लगा दोगे, X C M is equal to X D M and zero to कितना, theta naught, zero to theta naught and D M zero to theta naught, right, zero to theta naught. तो इस तरीके से अभी आप, अ, लगाओ इसमें, तो कितना हो जाएगा, zero to theta naught, X, X कितना हो गया, R cos alpha, right, R cos alpha और D M lambda R D alpha, ठीक है, and lambda R D alpha and zero to theta naught. तो लैम्डा आर ये अपना गया, ठीक है ना, लैम्डा आर गया, तो अब बचा कितना इसमें, ये आपका आर, आर और कॉस अल्फा डी अल्फा, तो ये होगा sine alpha and zero to theta naught and ये आपका डी अल्फा, इसका हो गया आपको alpha and zero to theta naught, ठीक है, जीरो टू, ये जो हो गया आपको जीरो टू, अ, थीटा नॉट, ठीक है ना। तो ये आर एंड, अ, इसमें साइन थीटा, ठीक है, अ, अल्फा के बदले theta naught, sine, uh, theta naught, ठीक है ना, sine theta naught and, uh, minus alpha के बदले जीरो, तो जीरो हो गया, एंड ये थीटा नॉट। तो इसका जो एक्सीएम आ गया आपका R sine theta naught divided by theta naught, R sine theta naught divided by theta naught, ठीक है। थीटा नॉट क्या है, एंगल एक्सटेंडेड है, थीटा नॉट है आपका angle extended, right, angle extended. तो ये हमारा एक्सीएम निकल गया अपना, ये एक्सीएम कितना हो गया, R sine theta naught theta naught, R sine theta naught theta naught, ये हो गया एक्सीएम, ठीक है। और ये अब निकालेंगे हम लोग वाई सी एम, तो वाई सी एम का Y D M and D M और ये वाई हो गया R sine alpha, R sine alpha, और ये आपका lambda R D alpha and D R D lambda R D lambda R D alpha zero to theta naught and zero to theta naught, right. तो ये हमारा हो गया वाई सी एम, ठीक है ना। तो थोड़ा हम लोग इसको भी अब करते हैं वाई सी एम को, ठीक है। तो इसमें जो होगा ये कितना हो गया, ये तो लैम्डा आर गया, साइन अल्फा एक आर बचा, साइन अल्फा डी अल्फा तो minus cos alpha zero to theta naught and ये d alpha alpha zero to theta naught, तो आर कॉस अल्फा बना लेता हूँ इसको and theta naught to zero और ये तो थीटा नॉट हो जाएगा, तो R cos zero minus cos zero cos cos कितना थीटा नॉट, तो बाई कितना थीटा नॉट, तो R one minus cos theta naught by theta naught, ठीक है। तो ये आ गया Y C M, Y C M कितना आ गया हम लोग का R one minus cos theta naught by theta naught, ठीक है। अब इसको आप उसमें भी लगा सकते हो, जैसे कि ये हाफ रिंग है ना, तो आप बताओ इस पर थीटा नॉट का वैल्यू कितना हो गया हंड्रेड एटी, तो एक्स सी एम जो अपना क्या है था कुछ R sine theta naught by theta naught, तो ये तो साइन वन एटी आप डालोगे तो क्या हो जाएगा जीरो होगा, और ऐसे भी बाई सिमेट्री आप देख रहे हो इसी पर, और वाई।